सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए ताकि मेरे चैनल के सारे अपडेट्स आपको मिल सकें अगर आप पबजी खेलते हैं तो आपको पता होगा कि नया सीजन जो की है सीजन 5 आज चुका है इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि कैसे आप step by step method से आरपी खरीद सकते हैं आप जैसे कि जानते हैं कि आरपी खरीदने से हमें बहुत सारी नई skins हमें UC, एन हमें आरपी, हमें costume, बहुत सारे ऐसे PUBG crates भी मिलते हैं जिससे हम नए-नए feature इसमें unlock कर सकते हैं इस वीडियो में आपको उन सभी के बारे में बताऊँगा कि कैसे आप ये आरपी को खरीद सकते हैं और सभी को unlock कर सकते हैं इस वीडियो को end तक देखते रहेए ताकि आपके सारे doubts clear हो जाए बिना कोई time waste किये, let's begin So first of all हम बात करते हैं आरपी के क्या-क्या फायदे है So यहाँ पर आप जैसे PUBG खेलते होंगे तो आपको यहाँ पर right hand side में आरपी लिखा हुआ मिल जाएगा So आप जैसी उसमें click करेंगे तो आपके पास जो free royal pass रहता है So free वाले में बहुत जादा चीज़े देखने को नहीं मिलती है So बट अगर यहाँ पर आप elite royal pass या royal pass को अपने upgrade करते हैं तो यहाँ पर आपको यह सारी चीज़े unlock होने के chances मिल जाते हैं So जैसे जैसे आप आरपी के mission complete करते जाएगे यह सारी चीज़े unlock होती जाएगी So season के end होने तक आपको यह सारी चीज़े unlock हो ही जाती है And यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़े मिलती है जैसे आपको back के skin मिल जाएगे नई costumes मिल जाएगे Emotis मिल जाएगे जैसे की dancing वगर के steps रहते हैं यहां पर आपको guns की skin मिल जाएगी PUBG crates के coupon मिल जाएगे और आपको main important बात की यहां पर आपको UC credit भे मिलते रहेंगे इंवेस्ट करते हैं मतलब की एक बार NP खरीद लेते हैं तो आपको 600 UC cash already मिल जाते हैं एक बार investment करने के बाद, so जब भी next season आएगा, अगर आपने UC cash को कहीं खर्च नहीं किया है, तो आप again Royal Pass खरीद सकते हैं, बिना कोई extra amount के, so हाँ अगर आप RP खरीदना चाहते हैं, तो आपके लिए इसके बहुत सारे फाइदे हैं, मतलब आपको नए costumes मिलेंगे, crates मिलेंगे, और इसमें बहुत सारी चीज़े आपको मिलती जाएगी, प्लस आपको UC cash भी मिलेगा, जिससे आप next season का Royal Pass free में खरीद सकते हैं, so यहाँ पर यह है one time investment, मतलब आपको एक बार ही पैसे खरीद सकते हैं, so next time जो भी season आएगा आप उसमें इनी UC cash को redeem करके नए Royal Pass खरीद सकते हैं, so इसको खरीदना कैसे है, so सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर अपनी profile में जाना है, and profile में जानने के बाद आपको यह जो ID number है, इसे note कर लेना है, so इसको note करने के बाद, आपको यहाँ पर से back जाना है, and आपको यहाँ पर RP में click करना है, and RP में click करने के बाद, आपको यहाँ पर option मिलेगा कि upgrade pass, so आपको upgrade pass में click करना है, and यहाँ पर आपके सामने दो option होंगे, एक होगा 600 UC cash का, and जो दूसरा होगा, वो जाएगा, and यहाँ रही, जो दूसरी बात वो है, 600 UC cash के बारे में, हम इसी वाले को purchase करने वाले है, so because मुझे यह अच्छा भी लगता है, because यहाँ पर से हम धीरे-धीरे, जैसे-जैसे mission complete करते जाएगे, हमारे साथ जो चीजें हैं, वो unlock होती जाएगी, so हम यहाँ पर यह जो 600 UC cash वाला है, इसे purchase करेंगे, so यहाँ पर इसमें click करने के बाद, आपको यहाँ पर 600 वाले option में click करना है, and यहाँ पर एक ऐसा option आएगा, कि purchase royal pass for 600 UC cash, so यहाँ पर आपको okay click करना है, and okay करने के बाद, यहाँ आएगा not enough UC, purchase some, so आपको okay click करना है, and then यहाँ पर आपके सामने, एक ऐसा कुछ detected आएगा, कि our system has detected that you are trying to purchase in PUBG Mobile, so यहाँ पर आपको normally purchase में click करना है, so यहाँ आप purchase में click करेंगे, आपके सामने जो भी browser है, उसका जो page है, वो खुल जाएगा, and अगर यहाँ पर जो ID है, वो आपकी ID अलरेड़ी यहाँ पर mention नहीं की है, तो जो ID मैंने बताई थी, आपको copy करने के लिए, वो ID यहाँ पर आप paste कर देंगे, so paste करने के बाद, आपको simply यहाँ पर enter दबाना है, या तो आप login कर सकते हैं Facebook से भी, so enter दबाने के बाद, यहाँ पर आपको जो profile है, nickname वगरा, सब कुछ यहाँ पर as it is आ जाएगा, मतलब आपको अपनी profile की detail यहाँ पर मिल जाएगी, so यहाँ पर आप payment कर सकते हैं Paytm से, या यहाँ पर redeem code का भी आपको option मिल जाता है, so यहाँ पर जो है हम 799 वाला जो option है, उसे खरीदेंगे, because 799 में हमें 600 UC cash प्लस 170 extra UC cash मिलता है, so हमें RP mission के लिए चाहिए रहते हैं 600 UC cash, so हम 600 UC cash वाला option select करेंगे, जैसे कि आप सब देख सकते हैं, यहाँ पर हमें 600 UC cash में हमें यह जो है option वो मिल जाएगा, so यहाँ पर हम इस वाले option में click कर देंगे, and यहाँ पर click करने के बाद आपके यहाँ पर सामने option रहेगा next का, and यहाँ पर जो total amount आपको pay करना है वो है 799 इंडियन रुपीस के साब से, so अगर आप किसी दूसरी country में रह रहे हैं तो वहाँ की currency के साब से, जो भी amount होगा वो आपको pay करना होगा, so इतना करने के बाद आपको यहाँ पर next दबाना है, and यहाँ पर आपको सारी information डालनी है, जैसे कि आपको अपना email address डालना है, phone number डालना है, then आगे forward करना है, so यहाँ पर मैं अपनी सारी details प्रोवाइट कर देता हूँ, so phone number and email डालने के बाद आपको यहाँ पर pay now में click करना है, and pay now में जैसी आप click करेंगे, तो यहाँ पर आपके सामने paytm का एक page खुल जाएगा, because मैंने यहाँ पर paytm का option select किया था, so ptm का page खुलते ही, यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे option आजाएगे, मतलब कि आपको कैसे pay करना है, net banking के थुरू pay करना है, या और कही other bank के थुरू pay करना है, यहाँ पर आपको beam upi यह net banking के थुरू ही pay करने का option मिल रहा है, so यहाँ पर आप अपने bank के accordingly यहाँ payment कर सकते हैं, so जैसे कि मेरा state bank of India है, तो मैं state bank of India में click करके pay now करूँगा, so आपको यहाँ पर से नया page में वो redirect करेगा, so यहाँ पर आपको पूरी payment इसकी करनी है, and payment होने के बाद आपको जो next चीज होगी, यहाँ आप अभी वीडियो में देख सकते हैं, so यहाँ पर payment होने के बाद यहाँ पर जो option आएगा, वो आएगा payment successful, your purchase was successful UC, so यहाँ पर होने के बाद आपको continue shopping में click करना है, and now अब जब आप back जाएंगे, अपने game को refresh करेंगे, तो यहाँ पर जो है आपको UC जो है credited मिलेंगे, so यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे जो UC है, वो 770 हो चुका है, so आपको अब now करना के आपको RP में जाना है, and RP में जाने के बाद आपको simply यहाँ अप्ग्रेट पास में click करना है, and यह जो 600 लिखाओ है, इसमें click करना है, and यहाँ पर purchase रोल पास वो 600 UC cash है, so आपको OK करना है, and यहाँ पर से आपका जो ELITE अप्ग्रेड है, वो हो जाएगा, and वो कुछ ऐसा दिखाई देगा, so यहाँ पर लिखाओ आ रहा है, upgraded to ELITE रोयल पास, so यहाँ पर आप टैप कर सकते हैं, कहीं पर भी, so now आपका जो ELITE रोयल पास का है, वो आपने खरीद चुका है successfully, and देख सकते हैं, कि आप खरीदते ही आपको एक नया costume जो है, मिल गया है, and यह जो है Mini 14 की street art की skin आपको मिल जाती है, so ऐसे ही आप जैसे जैसे mission करते रहेंगे, आपको ऐसे ही सारे options जो हैं, वो unlock होते जाएंगे, so देख सकते हैं कि आप सारे mission जो है, RP pass वाले भी खुल चुके हैं, so आप इन missions को complete कर सकते हैं, so friends इस video के लिए इतना ही, and मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और आपको सारे steps समझ आ गए होंगे, and अगर आपको सारी चीजे पसंद आई हो तो वीडियो को like किये बिल्कुल भी मच जाएगा, because आप सभी के like सी मेरा motivation है, and अगर आपको कोई query डाउट या आप मुझे कुछ सुझाओ देना चाहें, तो आप नीचे comment section में comment कर सकते हैं, even आप मुझसे facebook और instagram पे connect हो सकते हैं, and सभी की link में आपको नीचे description में दे दूँगा, so इस video के हम यहीं paint करेंगे, and मिलते हैं ऐसी किसी new interesting video के साथ, till then जय हीं, take care and stay fit.